स्वाइब दोस्तों आज की इस नए वीडियो में मैं हुने के लिए हम लोग क्लास 10 साइंस का चैप्टर नंबर 4 कार्बन एंड इस कंपाउंड पर रहे थे और इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन के बारे के बारे के इस शुरू करत क्यों कृतने हैं दो करोड ठीक है तो टोटल नंबर जितने कंपाउंड के हो oxygen के हो हर्डोजन के हो तो इसमें कारबन वैसे कंपाउंड जिसमें कारबन है ठीक है कहीं पे भी हो आगे पीछे उसमें कारबन की नंबर हो से इक से अधिक भी हो सकते हैं कुछ भी हो सकते हैं वह अगर 101 पर सी नंट करोड ने 7 इसंतर आपको सब्छ में आ रहा है कितना बडा अंतर हो जा रहा है तो इतना जादे कार्बन अपना कंपाउंड कैसे बना लेता है जब कि दूसरा अलिमेंट नहीं बना पाते हैं तो इसी चीज़ को हम लोग वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन में समझने वारे हैं का मतल από है कि म 있어서 अफ्र ग नसमें तो इसके कारण कार्बन के इतने सारे कं बन जाते हैं कि आउट नमबर कर देताई बैसा क्पॉंड को से था ही ठील कि क Minshey साल कमपॉंड कि इसके है इसका कंपाउंड की इतना ज्यादै कि आव इस में बन जाता है विजका विजकी आ इसंटा मि हम लोग detail में पढ़ेंगे पहला हो गया catenation अधुत्रा टेक्टावल्स यही दोनों रिजन है जिसके कारण से कारण के इतने जादे number of compound बन जाते हैं अब हम लोग समझते है catenation क्या होता है ठीक है जैसे नाम है उसी सरह से समझना जाएगा carbon has a unique ability to form bond with other atom of carbon giving rise to a large molecule घिक कारण के पास एक क्वर्ण desem के साथ ही अटैच हो कि यह number उसमें गृृप म मनाने लगत यह से कारण रान है कि उसरे कारण से यह तरह से यह अपस में यूनिक एविलिटी तो फॉर्म बॉन्ड विज अधर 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 यह प्रोपर्टी जनरली दूसरे में देखने को नहीं मिली ठीक है अगर हम लोग एक्जाम्पूल के लिए हम लोग बात करते हैं ऑक्सिजन में तो ऑक्सिजन कितना ऑक क्यों जब करते हो अधर तो तीन तरह के इसमने बॉंड़िंग होगा बॉंडिंग तो हो 40 वालेंटी होगा इसे को 12 होगा को Tam cousin my father Blan बनेंगे से इसको 5 ऐसे परलगना even को सब्सक्राइब ऑद में पढ़ने के लिए तो समझें के लिए उसको थीरुक्त में बाखे吧 लोंग हो सकता में सकता है या फिर एफ हू सकता है ठीके अब इसको तो हम लोग डीटेल में पढ़ेंगे catenation में long chain कैसे बन जाता है branch chain कैसे बन जाता है और rings कैसे बन जाता है अभी हम लोग यह चीज, हम लोग नहीं समझना है, यह हम लोग आगे वाला पार्ट में समझेंगे, पहले हम यह चाहलना है कि लोग लाइड की यह चाहला है, जो करभान रेटम है, वह दूसरे, से तीसरे से चाटे से पच्वे से शक्टे से सत्य से अभी से बात है है समुए यहां पर दूसरा आविदमिन जो भी हम attach करना चाहे वह attach होगा लेकिं हम लोग अभी कारवन पर ध्यान दे रहें क्योंकि केटेमिशन पौड़र है केटेमिशन में करवण का ही चैन जो होता है वह हम लोग समय को यह हो गया लॉग तो इसमें लॉंग चैन हुआ तो कितने करवण का हुआ एक दू तीछर पांच छे साथ आट अज चैन का हुआ ऐसा नहीं इन जो दो सो चैन तक चले जा तो इस से एक के बाद करते हैं, जैसे की कार्बन है इस सीरीज लांग चैन में से अगर ब्रांशनिकलने लग फीक है तो उसको ब्रांच होगा ठीक है, यह कंसप्स में आJust अब हम लोग समझते हैं रिंग वालय में ॏ कि होगा कि पहला वіє जो जहां से में इसाल होता है अगर वह आखरी वी का से और ईस इस लिए बनाता है चेन बनाते कर मोति की माला बनाती है एक हैसे डालते और पहला वाला और चांट अपंस में आटाइच हो जाए तो एक ऐसा रख़ट हो जाए कार्बन जोए वह तो आपस में सारे नहीं पहला वाला ही जो है वह एंड वाले से अकैश हो गई और बाकी पूरा स्रीज मेरेगा एक रिंग से बना यहां पर 6 करवन का रिंग से था करवन जो था 6 नमबर है अम लोग को चार अगर बनाना रहे तो कैसे बनेगा एक दो ती चार बन गा ठीक है य ये तीकिन हो जाता है तो आगे आएगा उसमें हम लीजरता है कर चार रो भाएगा में के इसके ऑर सीज़र आता है इसके साथ यो चिंगल बॉंड वां। इसके साथ double और triple bond भी बनेंगे ठीक है अब जैसे कि यहां पर जो ring shape वाला का मैं बात करता हूँ यहां पर यह जो बन गया ring shape अब इस तरह का जो shape बनता है तो इसके हमेशा याद रखे कि corner पर carbon बैठा हुआ है अब यहां पर मैं बैठा भी देता हूँ carbon carbon ज्यान देना इसमें सब carbon होगा अब यहां पर बोल रहा है कि double bond और single bond भी आ जाएगा तो वह कैसे होगा मानलों अभी single bond है ठीक है carbon कितना number six है तो carbon के number में changes नहीं होगा ठीक है लेकिन यहां मानलों double bond हो सकता है तो इस तरह का भी हो सकता है हो सकता है कि एक double bond हो सकता है ठीक है जैसे बाट है उसे ट्रिपल ऑन्ट भी आ सकता है जैसे कि यहां पर आप देखो carbon का पांच चेन का बना देता हूँ जामपूल अब कहीं पर मालो की त्रीपल बॉंड आगे है यह हो सकता है ठीक है बाकि जो वैलेंसी दूसरा है रिद्रोजन से साथिस्फाइड हो जागा लेकिन यहां पर आप देखो कि कार्बन कार्बन जो है ट्रीपल बॉंड से बैटा अच्छा ठीक है बाकि सिंगल बॉं से आप बर्णच में लो भी रहता हुँ हो जागा ठीक है तो पहले अब कार्बन का स्ट्रक्चर समझ लो ज्क्राइब ब्रांच के से लिद्याशियर ज़ामपूल बनाता है ठीक है यह ट्रिपल बॉंड कर दो ठीक है कुछ भी यहां पर हो सकता है ठीक है ब्रांच बन गया ठीक है तो branch में भी triple bond हो सकता है ऐसे करके branch बनेगा ring बनेगा long chain बनेगा double bond होगा single bond होगा तो इस तरह का जो इतना type से compound बन रहे है वो उतने different type के compound होगा जैसे कि अब यहाँ पर different type of compound कैसे हो गया कि मालो तो एक compound यहाँ पर मैं बनाता हूं carbon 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 ठीक है यह compound बना इसमें obvious से बात है hydrogen लगेगा carbon double bond carbon single bond carbon यह compound बना carbon triple bond carbon single bond carbon यह compound बन गया अब इसके बाद क्या होगा यह दखो तीन ही carbon है लेकिन तीन ही carbon के कारण यहाँ पर तीन अलग अलग property वाले अलग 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 यहाँ बनेगा तीन उसके बाद फंक्शनल गूर्प का जो changes होगा अब मालो कि यह चार का रहता है तो चार सिंगल में भी हो गया ठीक है अब चार में है अगर हम ब्लांच करना चाहें तो यह भी हो सकता है यह भी हो सकता है और इसमें बनाना चाहें यह बन गया ठीक है अब इसमें लोग डवल बाॉंड भी डालना चाहें तो वह भी हो जाएगा तो चार कार्बन के अटम से में देखो कितना सारा molecule यहार बनाते चाहिए सब अलग लग है कोई सेम नहीं है सब अलग लग इतने जादे कारण तो इसके नमबर दो करोड़ पहन जाते हैं यह कारण 20 होता है और यह स्टी कान स्टेबलीबुसान अगर बात करें कि दूसरा कोंसा element है तो सिलिकन मैं कंदिया साथ चेलिकन चीलिकन कतना जाता साथ आठके बाद कि इसके सक्ति घथा फिक रजाता उसके बाद इसमें त्रॉट बार इसका साइज भी बड़ा हो जाता है तो यह सारे तरह से सेट बैठता है कार्बन के लिए इसमें बहुत अचा है बैठता है और जो उसकी बांडिंग होती ही काफी कारबन कारबन की जो कोवरेंट बंग होती है काफी स्ट्रॉंग होती इस टेबल भी होता है ठीक है इस गिव राइस तो ए लाज नंबर ओफ इस टारब से बहुत कारबन का चैन बना देता है या रिंग से लंबे कंपॉंद है अब अधर में कारबन होता है कि नहीं तो इस जैसे मैंने बताया कि शीलिकन में करेट इशन होता है लेकिन वह साथ अटम से जादे कि और नहीं जाता ठीक है और बाकि किसी और अलमेंट में हमें काटनेशन नहीं देखने को मिलेगा थोड़ा वह सल्फर में मिलता है लेकिन वह भी जाते नहीं है अगर नहीं बनाते हैं तो टोतल नामबर आपको बनाने अगर नहीं आ रहा कोई बता दे रहा एक दो पाट के बाद वह आजाएगा इसमें ला पंटे से तो इसमें कारवन का एक्टम कितना है तो पेंटेन है यहां पर कारवन कारवन यह होगा ठीक है यह 5 एक्टम इस तरह से टाइच होगे अब बाकि सारे पर है यहां सब जगा है है अब यहां पर देखो कारवन 5 है एक दो फीप प्र फाइच है और हट्रोजन ट्वेल एक दो ती चार पांच छह साथ आठ नो दस जारा बारा ठीक है अभी आप उस्वाइच की कारवन कारवन बांड इतने प्रेजेंट है है इसमें फ्रोटल नंबर एक दो टी चार यहां पर चार अनिसर से करबन करबन कितने बांट प्रेजेंट है तो चार प्रेजेंट है अब लोग बात करेंगे टेट्रा वैलेंसी क्या होगी ठीक है कैटेनेशन हम लोग समझ गये पहली पुर्पर्टी अब दूसरा क्यों jalु जैसे को हम लोग जानते हैं कि सब्रोटेंशन है इसपी जो आउटर सेल में होते है अब चार इल्क्रों है इसकों पूरा अउटटर सेल के लिए अज दीन की जरूरत है तो बांज से यह और कवण एक श्रुम hour धूसरे अल्मक वनन बनाएगा जैसे कि हम लोगे मीथेन में स्ट्रेक्चर में देखा था चार वो हैड्रोजन से यह अटैच हो गया था और मीथेन बन गया था ठीक है अब यहां पर वैलेंसी इसकी सटिफ़ाइब को जैसे बांडिंग में को वैलेंट ने बता था वह मैं इसके डीप में ने जा इसकी जो चार वैलेंसी होती है इसी को कहेंगे टेट्रा वैलेंसी कारवन ठीक है कंपाउंस आफ कारवन और फॉंग और यहां पर धेर साले अलेमेंट वनेगे तो जैसे यह चीज़ जो मैंने शुरुवात बताया था जैसे कि कारवन कारवन यह है एक इस्ट्रक्चर भी बना सकता हो ठीक है चार कारवन का बन गिया अब बात यह आती है अब यहा पर सिंगल बॉंड आएगा वह तो खुगा ही अभी मैं उसको जिक्र नहीं कर रहा हुँ तीन चार कारवन एटम से चार यहां बन गया अब यहां पर हैड्रोजन नैट्रोजन ऑक्सिजन यह सब भी तो अटाइच होगा तो मान लो कि यहां पर सब मान लो है ठीक है मैं लिख नही इस में प्रोपर्टी एक गुलोरीन आ यहां कही फे मान लो कि दो क्लोरीन आ गया ठीक है कहीं एक जेगा पर डवल बाॉंड से तो आप देखो कार्वन के साथ हड्रोजन तो अटाइच होई रहा उसके साथ मैं पर अ गःत्रोजन ऑक्सिजन होगा है नाट्रोजन अटाइ पूलेट को CH3 के साथ Mithane बन गया ठीक है Mithane बन गया CH3 के साथ C L जुड़ गया तो Chloromethile बन गया ठीक है यहाँ पर CH3 के साथ यहाँ पर Brumine जुट गया ठीक है अब CH3 के साथ Nitro Group जुट गया CH3 के साथ NH3 NH2 जुट गया ठीक है CH3 के साथ S43 जुट गया CH3 इस तरह से बढ़ते जाएगा जितना आप बनाना चाहो उतना बन जाता है इसका तो कहने का मतलब यह हो गया कि एक कार्बन का काम के साथ तो कार्बन हैड्रोजन जुठी रहे है उसके साथ अधर एलेमेंट भी जोट है इसके कारणद इसके इतनी जादे वर्जतल टायली . इतने जादे इसके यह साथ य्जो इन औरगण के वाले हैं जेतने बागी कि ऐलीमेट उससे बहुत झालते असमों तो कि क्लोरिम के कारण इसमें influence हो गया इसके जान तो प्रपर्टि इसके बदल जाएगे अब यहां पर मालो के NO2 तो प्रपर्टी और ही अलग जाएगे तो अलग प्रपर्टी बदल चाहिए जाएगे जितने डवल है या सिंगल बांड़ सब के जान प्र परपर्टी इसके नार छोन देत डृपन डार बॉन और निक वार्फिकृसंद के बीच में नेर सुनाया मीन梲ॉिशल है इसका जो बॉन्डीं होता है वह काखी स्ट्रॉंगником होता है है और शीरन ये stability तोड़ा से height करने पर तूट गया बाॉंद या फिसी कारण दूसरे element के influence में फिर था तूट जहां निन होता है काफी इस्टेबल होता है One of the region for the formation of strong bond is carbon is small size carbon की atomic size होती हो तो काफी स्ट्टी है इसे का इस Jadi stability काफी एचनी होता है इलेक्ट्रॉन को फोल्ड प्रोट्रान को पखड़ करके पकड़के रखता है। इस कारण से इस्टेबल काफ़ी अच्छा हो जाता है। इस इनेबल था नुगीनियस कोपड़ आफ याल मुल आफThere लेक्ट्रॉन इस सी नुल मी और प्यूपोलिया। साथ आठञें बह्या हैं क्योंकि silicon का size carbon के size से काफी बढ़ा हो जाता है इसी करण से इसे कराइन से そう ओड हो जाता है साथ dollon हो काफी स्टेबल बांदिंग रता है इसी करण से carbon के इतने यह वर्सेटाईल बनते हैं करोड़ों कंपाउंट बन जाते हैं अब और्गेनिक कंपाउंट की हम लोग बात करते हैं और्गेनिक कंपाउंड आप लोगों बहुत सारा नाम तो नहीं भूता गया ज्यू ट्रेक्टरा वैलेंसी जैसे मैंने बताया और काटेनेशन दूना प्रोपर्टी हम बहुत नंबर अव कंपाउंड बढ़ जाता हैं इस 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 चाहिए जितने भी कंपाउंड है जिसमें कारवन होते हैं वह सारा हमें लिविंग से प्राफ्ट हो रहा थे या तो पेड़ पौध है सहीं किसी जान पर थे ठीक है वह न कोई उसमें लिविंग बिंग होना चाह से हमें प्राफ्ट हू रहा था तो यह समझ में उससमें तक आया यह सारे जोग लिविंग सिस्टम से हमें प्राफ्ट हो रहा है इस लिए औरॡट किसी नानि और वो समय तक यह भी सोचा जाता था कि यह भी जो जितने भी ऑर्गनिक कंपाउंड है जितने भी प्लांट बेट्स कंपाउंड है यह वाइटल फोर्स उसमें चाहिए मलब लीविंग फोर्स चाहिए तभी यह इसकी सेंथेसिस हो पाएगी ऐसे इसकी सेंथेसिस करना संभव नहीं है ठीक है उस समय तक यह सूच थी ठीक है अब आगे देखो क्या होता है एक साइंटिस्ट आते हैं फेडरी घूलर करके इन् इन्होंने यूरिया बना दिया फॉम अमोनियम साइनीट एमोनियम साइनट एन फोर सीएनकन ठीक है यह जो है यह इन ऑर्गेनिक है फीक है यह ऑर्गेनिक किसी बी ऑर्गेनिशम से प्यार्त नहीं होता है यह साग्भ थेतना ठीक है hunаниya तो यह यूरिया में Convert हो गया, C-O-N-H-2-C-O-N-H-2-C-O-N-H-2-C-O-N-H-2-C-O-N-H-2-C-O-N-H-2-C-O-N-H-2 ने क्या किया, इन्होंने Ammonium Sinate लिया, जो कि Inorganic Sard था, उसको Hit करके Organic Sard ना जड़ल दिया, ठीक है, तो यह जो थियोरी चली आ रही थी, कि Vital Force जरूरी है Organic Compound के लिए यह थोरी गलत होगे, कैसे गलत होगे, क्योंकि इन्होंने Inorganic Sard को Organic Sard में बदल के दिखा दिया, यूर यह चीज़ तो Confusion हो गया, लेकिन अब आगे जाके यह तो नाम पढ़ चुका था, लेकिन आगे जाके इसका क्या हुआ, अब समझोगे, यहां प्या आता है Organic Chemistry, उसका क्या मतना हुआ, The Study of Carbon Compound, Except for Carbide Oxides of Carbon, Carbon Nails and Hydrogen Carbonate Sard are Known as Organic Chemistry, अब चुकि नाम तो पढ़ चुका था, ठ नाम को continue रखा गया, लेकिन यह कोई जरूरी नहीं है, कि जितने भी Organic Compound है, वो किसी न किसी Organism से ही प्राप्त हो, उसको इन Organic भी बनाया सकता है, सभी को नहीं बनाया सकता है, लेकिन हाँ बहुत हद तक को बनाया जा सकता है, और इस पूरे को जो Study करते हैं, उसको हम Carbides, ठीक है, Example के लिए मैं लिखते चल जाता हूँ, ठीक है, Calcium Carbide, Ca2C, Calcium Carbide, ठीक है, उसका रद Oxides of Carbon, ठीक है, तो CO2 Carbon Mono, ठीक है, Carbon Oxide, Carbon Mono Oxide, Oxides of Carbon, Carbonate, CaCO2, ठीक है, तो Carbonate हो लिए, Hydrogen Carbonate होगा है, Calcium Bitone, Ca2C, ठीक है, ठीक है, तो यह होगया, Hydrogen Carbon, और यह चारो, जो Carbon, यह जो होगया, Oxides होगया, Carbides होगया, कार्बोनेट्स होगया, Calcium Carbonate, Solium Carbonate, Magnesium कार्बोनेट्स होगया, उसके बाद Bicarbonate होगया, जो कि हम लोग इसी बीट सार्ड में पढ़े थे, Bicarbonate, Carbon, वो सब इन चारो को छोड़के, बाकि जितने भी सार्ड हो जाते हैं, वो Carbon-based हो, वो उसको हम लोग Organic Chemistry के अंतरगत पाते हैं, जबकि देखो, इसमें भी Carbon, Carbon है, लेकित इन चारो को छोड़के, बदफी, Carbide हो गया, Oxides of Carbon हो गया, फिर आपका Carbonate हो गया, Bicarbonate हो इन को छोड़के, बाकि जितने आ जाते हैं, वो जबको और इन पर पर, अब यहाँ पे Question में आते हैं, which of the following is not a organic compound, कौन सा organic compound नहीं है, not a compound है, तो calcium carbonate है, यहाँ पर COCO3, यहाँ पर CH4 methane है, यह C6H12O6, यह glucose होता है, और यह CS3CW, Acetic Acid है, अब यहाँ पर देखो, यह organic compound का क्या, organic compound का क्या definition आ जाता, organic chemistry का, Oxides of carbon की Oxides होंगे, Carbonates होंगे, Bicomnele, Carbides होंगे, इन को छोड़के बाकी जितना होगे, वो सारे organic compound होगे, यहाँ पर देखो, है, नहीं है, कोई भी Oxide Carbides नहीं है, यहाँ पर glucose है, यह भी नहीं है, यह पर acid है, यह भी नहीं है, यह चारो organic compound हो गया, ठीक है, लेकिन यहाँ calcium carbonate है, calcium carbonate जो की organic compound के नहीं आता है, इसका सभी हाँ सब्सक्राइब हो जाए, thank you very much, वीडियो आपको इच्छा लगा तो लाइक से और सब्सक्राइब होगे, मिलते हैं अगले वीडियो पर देखोंगे, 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 अगले वीडियो पर